मित्रों, की हाल चाल सब चकाचक चल रहा है ना? जैसा आपका हाल हो, जैसी आपकी चाल हो, आप नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा। और यार आज की डेट में इंडिया में बहुत सारे फोन आ चुके हैं, बिल्कुल लाइन लगा के बैठे हुए हैं। हमारे सर का दर्द हो जाता है। मेरे भाई, आप अपने सर का दर्द ना करिए, क्योंकि जब तक आपका भाई है ना, तब तक आपके सर में दर्द नहीं होने देगा। यदि आपका बजट है पंद्रह हजार रुपए तो आपको नहीं सोचना है। अब मैं आपको बताने वाला हूं कि यार आपको कौन से फोन की तरफ जाना चाहिए। आज मैं आपको सात फोन बताऊंगा और सबसे बेस्ट कौन सा फोन है उसके बारे में भी बताऊंगा। मतलब ये जो वीडियो है ये बहुत ही कमाल का होने वाला है। यहां पर कुछ ऐसे फोन होंगे ना जो आपको पंद्रह हजार से सस्ते रेट में मिल जाएंगे, और कुछ ऐसे भी फोन हैं जो थोड़े से महंगे होंगे, लेकिन हाँ महंगे के साथ साथ आपको वहां पर वैल्यू भी मिलने वाली है। हमारी लिस्ट में जो पहला फोन है ना, ये चमचमाता हुआ इंडिया में अभी लॉन्च हुआ है और ये है रेडमी का नोट 10। यहां पर आपको एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है। भाई बहुत ही कमाल की डिस्प्ले मिलती है और इस प्राइस रेंज में मतलब बारह हजार रुपए में आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलती है, 1100 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है। उसके साथ साथ जो कैमरा है यह है क्वाड कैमरा, 48 मेगापिक्सल का मेन सेंसर मिलता है, बहुत ही बड़ी वाली बैटरी मिलती है 5000 एमएच की। उसके साथ साथ आपको 33 वॉट का चार्जर मिलता है। ओवरऑल बहुत ही अच्छा वाला आपको डिजाइन मिलता है। और यार यहां पर आपको गोरिल्ला ग्लास 3 मिल जाता है। और मैं आपको यह भी कह दूं, यहां पर जो आपको प्रोसेसर मिल रहा है ना, ये है स्नैपड्रैगन का 678। यहां से आप डिसेंट वाली गेमिंग कर सकते हैं। और मेरे हिसाब से यदि आपको एमोलेड डिस्प्ले वाला फोन लेना है तो आपको नहीं निराश करेगा रेडमी का नोट 10, बहुत ही कमाल का फोन है। अब चलते हैं दूसरे फोन की तरफ, और ये है शाओमी का ही कजन ब्रदर का फोन, poco का M2 Pro। बहुत दिन पहले, मतलब दिन नहीं बहुत महीने पहले इंडिया में लॉन्च हुआ था। यहां पर आपको जो डिस्प्ले मिलती है फुल एच डी प्लस वाला है। उसके साथ साथ जो प्रोसेसर है ना वो बहुत कमाल का है, स्नैपड्रैगन का 720G, बहुत ही पावरफुल प्रोसेसर है। पांच हजार एमएच की बैटरी मिल जाती है और साथ में 33 वॉट का चार्जर मिलता है। लेकिन मैं आपको साफ साफ कह सकता हूं, इस फोन की जो बैटरी है वो ज्यादा देर तक नहीं चलती है। यदि आप सर्वाइव कर पाए तो आप कर लीजिएगा। कैमरा जो है ये है 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा, काफी कमाल का है। और यार यहां पर आपको गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोडक्शन आगे की तरफ भी मिलती है, पीछे की तरफ भी वही वाली प्रोडक्शन है। देखने में फोन बहुत अच्छा है और जो कमी है ना वो मैंने आपको बता दिया। यदि आप सर्वाइव कर पाए तो आप कर लीजिएगा। अब बात कर लेते हैं तीसरे फोन की, और यहां पर है poco का X3। ये फोन महंगा लॉन्च हुआ था, लेकिन कभी-कभी आपको डिस्काउंट में मिल जाता है। इस फोन में आपको बहुत ही बड़ी वाली बैटरी मिलती है 6000 एमएच की। साथ में जो प्रोसेसर है ना, ये है स्नैपड्रैगन का 732G, बहुत ही कमाल का प्रोसेसर है, बहुत अच्छी वाली बैटरी मिल जाती है, 120 हर्ट्ज की डिस्प्ले का रिफ्रेश रेट मिलता है। जो कैमरा है वो है 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा, देखने में फोन बहुत अच्छा है, सब कुछ अच्छा है। हाँ, जो फोन का वेट है ये काफी ज्यादा है, यदि आपको वेट से प्रॉब्लम नहीं है तो आप इस फोन में जा सकते हैं। ओवरऑल डिजाइन भी ठीक ठाक लगता है। अब चलते हैं चौथे फोन की तरफ और यहां पर भी बैठा हुआ है Xiaomi Redmi का Note 9 Pro Max। ये फोन भी महंगा लॉन्च हुआ था और कभी-कभी आपको सस्ते में मिल जाता है। यहां पर आपको प्रोसेसर जो मिल रहा है ना वो काफी अच्छा है, स्नैपड्रैगन का 720G, चौसठ मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा मिलता है, साथ में बहुत ही अच्छी वाली बैटरी मिल जाती है। और जो यार फोन की ओवरऑल परफॉर्मेंस है ना, ये भी आपको निराश नहीं करेगी। हाँ, यहां पर आपको एमोलेड डिस्प्ले नहीं मिलती है। अब मैंने आपको बताया है, अभी आप वीडियो में बने रहें, आपको और भी अच्छे-अच्छे वाले फोन देखने को मिलने वाले हैं। अब चलते हैं पांचवें फोन की तरफ और यहां पर वो फोन है जिन लोगों को नॉन चाइनीज फोन लेना है ना, तो मेरे हिसाब से samsung का गैलेक्सी F41 यदि आपको सस्ते में मिल जाए तो आप इस फोन में जा सकते हैं। छह हजार एमएच की बैटरी मिलती है, चौसठ मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है, सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है और samsung की जो डिस्प्ले होती है ना वो काफी अच्छी होती है। ओवरऑल बहुत बढ़िया यहां पर आपको चीजें मिल जाती हैं। यदि आपको गेमिंग के लिए फोन लेना है ना तो मेरे हिसाब से यार आपको इस फोन में नहीं जाना चाहिए। यहां पर आपको एक्सिनॉस का 9611 प्रोसेसर मिलता है, ये ठीक ठाक वाला प्रोसेसर है और डे टू डे लाइफ में आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। लेकिन हाँ, काफी पुराना वाला प्रोसेसर है और आपको केवल samsung का ही फोन लेना है तो मुझे लगा कि यार आपको बताना चाहिए। अब बात कर लेते हैं छठवें और सातवें नंबर के फोन की तरफ। यदि आप अपना बजट थोड़ा सा बढ़ा लेंगे ना और आपको लेना है 5G वाला फोन, तो इंडिया में लॉन्च हुआ है अभी के लिए सबसे सस्ता वाला 5G फोन यही है और क्या पता आगे आने वाले टाइम में और भी सस्ते सस्ते वाले फोन आ जाएं। और ये जो फोन है ये है realme का नार्जो 30 प्रो। यहां पर आपको जो बिल्ड क्वालिटी मिलती है ना वो काफी अच्छी मिलती है। स्लिम सा फोन है, हल्का सा फोन है, 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले का रिफ्रेश रेट मिलता है। हाँ, सुपर एमोलेड डिस्प्ले आपको नहीं मिलती है। यहां पर आपको जो प्रोसेसर मिल रहा है ना, ये वही प्रोसेसर है जो आपको realme के X7 में मिलता है। मतलब यार डायमेंसिटी का 800U 5G वाले सिम कार्ड यहां पर आप डाल सकते हैं। साथ में आपको पांच 5G वाले बैंड मिलते हैं। अब आप यही सोचेंगे कि यार पांच 5G वाले बैंड का क्या मतलब है। भैया जितने ज्यादा बैंड होंगे उतने ज्यादा चांस होंगे 5G वाला सिम इंडिया में जब लॉन्च होगा चलने का, क्योंकि यार बैंड के ऊपर ही हर एक चीज निर्भर करता है। आपको 5000 एमएच की बैटरी मिल जाती है, 33 वॉट का फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर मिलता है और 48 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा मिलता है। ओवरऑल यदि आपको 5G वाला फोन लेना है तो आप जा सकते हैं realme के नार्जो 30 प्रो में। अब मैं उस फोन के बारे में बात कर लेता हूं। मेरे हिसाब से अभी जितने भी फोन बताए ना, ये फोन किंग है। यदि आपको 5G वाला फोन नहीं लेना है, सातवें नंबर में जो फोन बैठा हुआ है ना, ये है रेडमी का Note 10 Pro।
इस बार ऐसा लग रहा है यार Xiaomi वालों ने काफी कमाल कर दिया है। इस प्राइस रेंज में आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है 120 हर्ट्ज वाली, भाई बहुत अच्छा है। गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोडक्शन आपको आगे भी मिलती है, पीछे भी मिलती है, ये तो और भी कमाल का है। बस यार यहां पर आप 4G वाले सिम कार्ड ही डाल सकते हैं, 5G का आपको सपोर्ट नहीं मिलता है क्योंकि यार पुराना वाला प्रोसेसर मिलता है स्नैपड्रैगन का 732G। यही प्रोसेसर आपको poco के X3 में भी मिल जाता है। बस यही एक थोड़ी सी कमी रह गई है। यहां पर आपको बहुत ही बड़ी वाली बैटरी मिलती है 5020 एमएच की, 33 वॉट का जो फास्ट चार्जर है वो भी आपको बॉक्स के अंदर मिलता है। चौसठ मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा मिलता है और एक है 8 मेगापिक्सल का, और जो 5 मेगापिक्सल का माइक्रो है ना, ये है टेली माइक्रो। यार बहुत कमाल का कैमरा है। 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी मिल जाता है। डिजाइन बहुत अच्छा है, लुक बहुत अच्छा है, सही प्राइस में इंडिया में लॉन्च हुआ है। और यार जो डिस्प्ले है ना, ये आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करेगी। एंड्रॉयड 11 आपको मिल रहा है और ये भी कहा है कि यार जो नेक्स्ट अपडेट आएगा ना वो भी आपको इस फोन में देखने को मिल जाएगा। और कहीं आपको थोड़ा सा डिस्काउंट मिल जाए ना तो मेरे हिसाब से रेडमी का नोट 10 प्रो आज की डेट में बहुत ही अच्छा वाला फोन है। हाँ, यहां पर आपको एक हजार रुपए ज्यादा देने पड़ेंगे और यदि आप यार दो हजार रुपए ज्यादा दे देते हो ना तो यार आपको एक सौ अट्ठाईस जीबी की इंटरनल स्टोरेज मिल जाएगी, छह जीबी की रैम मिलेगी और यूएफएस 2.2 का स्टोरेज भी मिलेगा सत्रह हजार रुपए में। आज मैंने आपको सात फोन के बारे में बताया। यदि अभी भी आपके दिमाग में कोई और फोन हो ना, उसको भी यार आप नीचे कमेंट करके बता दो और सभी भाइयों को पता चलेगा तो बड़ा अच्छा हो जाएगा। और मुझसे कोई भी गलती हुई हो तो भाई माफ कर देना। और इस चैनल पे यदि आप पहली बार आए हो ना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और जस्ट बगल में आपको एक बेल बटन मिलेगी, बहुत ही छोटी बटन है, इसको भी दबा दोगे तो और भी कमाल का हो जाएगा। वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और हरदम हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, चमचमाते रहना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।